विजडम कैपसूल मेसेज बाई सर्श्री छोटे संदेश गहरे संकेत क्या क्रिकेट में भारत हार गया इसका दुख है इनसान को या शर्त हार गया इसका दुख है या उसका अनुमान गलत सिद्ध हुआ इसका दुख है उसकी इच्छा पूरी नहीं हुई इसका दुख है या पडोसी देश जीत गया इसका दुख है या पडोसी का सुख दुख है पडोसी का सुख दुख है इन्सान के पच्चास प्रतिशत दुख तुरंट समाप्त हो जाएं अगर पडोसियों के सुख समाप्त हो जाएं वो देख रहा है और इसको ये मिला इसको वो मिला मुझे नहीं मिला अगर उनको भी नहीं मिला होता तो दुख नहीं होता पडोसियों के सुख नफरत जगाते है और कुदरत का नियम है जो चीज़ को देखकर तुम नफरत करोगे वो चीज़ तुमारे पास नहीं आएगी पडोसी का सुख देखकर नफरत करोगे तो सुख तो कभी आने वाला नहीं है जब पड़ोसी के सुख को देखकर खुश हो गई तो खुशी आपके पास आ सकती है ये कुदरत का नियम है तो जिस इंसान के अंदर नफरत है उसको किसी और दुश्मन की आवशक्ता नहीं है वो अक्यली काफी है अंजाने में इनसान दूसरों के सुख से नफरत करके सुख को रोक रहा है खुशी को रोकने का बटन है नफरत से इनसान अपना ही सुख रोक रहा है जिस दिन आप दूसरों के सुख में खुश होने की हैबिट डाल दोगे अचानक देखोगे आपके जीवन में सब चीज़ें आ रही है हर सुख आपके जीवन में आ रहा है खुशी बढ़ रही है इंसान कैसे पडोसी के सुख में दुख मनाता है ठीक उसका उल्टा होना चाहिए देखो कारण में ही निवारन है नफरत को हमें समझ की मशाल से बस्म करना है ये अंदर से नश्ट हो जाए बस्म हो जाए बाहर से आप अच्छा अच्छा बोलो कि मेरे पडोसी के पास ये है मुझे खुशी है और अंदर से अगर जल रहे हो तो यह आपको पीतल बनाता है मैगनेट नहीं बनाता जो मैगनेट बनते हैं चुम्बक बनते हैं उनके पास खुशी आती है जो पीतल बनते हैं उनसे खुशी दूर भागती है तो मैगनेट कैसे बने प्रेम से मैगनेट बन सकते खुशी से मैगनेट बन सकते ये मत कहना पहले ये काम हो जाए तो मैं खुश होँगा इंगेजमेंट हो जाए, रिजल्ट आ जाए, पास हो जाए, लड़का हो जाए, घर बन जाए, कार आ जाए, फिर मैं खुश होँगा जनम दिन आ जाए, फिर खुश होँगा अब भी खुश हो सकते हो जब ये रहस्य समझ में आएगा तो रुके नहीं रहोगे आजू आजू में देखोगे लोगों के पास क्या खुशियां है उनको देखकर खुश होना शुरू कर दो सिर्फ बाहर से शब्द नहीं आमत्रिक फीलिंग भाव भाव के प्रभाव से आपके जीवन में खुशी आएगी भाव का प्रभाव सचमुच आप जब लोगों के मंगल के लिए प्रात्ना करोगे सुख में खुश होगे तो खुशी आपके जीवन में आने वाली है वरना सिर्फ बाहर से बोलोगे अंदर से तो नफरत ही होगी बाहर से बोल रहा बहुत आधर है सास के लिए, बॉस के लिए, पड़ोसी के लिए आंतरिक जब लोगों के मंगल के लिए प्रात्ना निकलेगी और यह आप दूसरों पर आहसान नहीं करने वाले यह आहसान आपका आप पर है यह प्रियोग करके देखेंगे कि दूसरों की खुशी देखकर खुश होना शुरू करो तो देखो कि खुशी आपके पास बढ़ने लग जाएगी मैगनेट बन जाओगे सरश्री द्वारा दिया गया यह संदेश तेज ग्यान का केवल परिचय मात्र है तेज ग्यान नहीं तेज ग्यान सरश्री महा आस्मानी परमग्यान शिविर में प्रदान करते हैं इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं यह शिविर आप ओनलाइन भी कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें झाल